नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज नशामें, लेकर आया हूँ आपका अपना कारेक्रम, जब सत्य डोलता है तो अशोग पानकड़े बोलता है आज कॉंग्रेस के नेता राहूल गांधी छे दिन के अमेरिका के दोरे पे गए सैन फ्रांसिस्को में आज उनका इंट्रेक्शन था भारतिय समुदाय के लोगों से वोल्ड कॉंग्रेस कॉंग्रेस की जो इंटरनेशनल आम है, मतलब प्रेंच है सैम पिटोड़ा उसके मुख्या हैं, उनके तात्वादान में विभिन ग्रूप के साथ उबात करेंगे छे दिन सायोग से उसके बाद प्रिधान मंत्री नरेदर मोदी का भी अमेरिका दोरा है राहूल गांधी आज लोगों से इंट्रेट कर रहे थे सवालों के जवाब दे रहे थे और उन्होंने फिर वही बोला जिसको लेकि भारती जन्ता पाटी पुरे देश में उन्हें विलन बनाने के लिए तुली हुई है गोदी मेडिया उस पे तड़का दे रहा है और सुबह से लेकि जब से उन्होंने बोलना शुरू किया तब से उन्हें गद्दार करार किया जा रहा है देश द्रोही करार किया जा रहा है राष्ट द्रोही करार किया जा रहा है भारत का अपमान करने वाला निता करार किया जा रहा है उन्हें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की छवी और देश की छवी बिगाडने वाला भारतिय निता कहा जा रहा है राहूल गांदी ने क्या बोला राहूल गांदी ने कहा कि हमारे देश में कुछ लोग है मुठी भर उन्हें लगता है कि उन्हें ही सब कुछ आता है उन्होंने वेंगात्मक का कि हमारे प्रधान मंत्री यह भगवान के सामने बैठें उन्हें कन्विंस करने का प्रयास करेंगे कि युनिवर्स क्या है और भगवान खुद कंफिर्ज हो जाएंगे कि उन्हान ने बनाया हुआ इनिवर्सिय उनको समझा रहे हैं उनने का कि हमारे प्रदानमंत्री अर्थशास्त्री है हमारे प्रदानमंत्री साइंटिस्ट है हमारे प्रधान मंत्री रक्षा विशिश अग्य है हमारे प्रधान मंत्री सभी विश्यों में पारंगत है ऐसा उन्हें लगता है और उसकी उपर जब उन्होंने कहा कि देश में पुरे देश में मैं चला नफरत की समाज में मैं महबबत की दुकान खोल रहा हूं वही करनाटक की बात तब उन्होंने कहा एक प्रश्ण की उत्तर में देते हुए कि जब एक मुस्लिम यह नाराय ने पूछा की देश में मुसल्मान अस्रिक्षित महसुस करते हैं उन्होंने कहा कि कुछ लोग ऐसा प्रपोगेट कर रहे हैं मुसल्मानों को लेके लेकि मैं जम्म कश्मीर से लेके स्रिन नगर तक चला मुझे मुहबत बाटने वाले लोग मिले हिंदुस्तान मुहबत बाटने वाला देश है नफरत करने वाला नहीं इसलिए कुछ लोग यह अजंडा चला रहे हैं और सिस्टम उनके पास है मेडिया उनके पास है पैसे का पावर कुछ उद्योग पती उनके हाथ में है इस सबके चलते वो एक नफरत की आंधिलाने का प्रयास कर रहे हैं और मैं उनके साथ सामने मुहबत की दुकान लेके घुम रहा हूँ उन्होंने इस बात को बेबाक रूप से एगरी किया कि अस्सी के दशक में जो आज मुसल्मानों के साथ हो रहा है वो दलीतों के साथ हो रहा था यह उनकी खुद की सरकार कॉंगरेस पकारटी की सरकार एस्सी के दशक में थी उन्होंने एगरी किया कि दलीतों के साथ बहुत उत्पड़न होता था तब उन्हें का इसे दवर आते हैं और दवर जाते हैं लेकिन भारत की मूल प्रवृत्ती जो है वो महबत वाली है प्यार बाटने वाली है और कॉम्डेटिव है आज मुसल्मानों के साथ हो रहा है कल कुछ जगा सीख हिसाई सीख भाईयों के साथ हो रहा है हिसाईयों के साथ हो रहा है एल परसंक्यों के साथ हो रहा है उसको लेकिए पूरी बीजेपी आक्रमक है अब हम बीजेपी से पीजेपी की इन आरुपों को इनके जो सच्चा ही है, जो सत्य बोलने की बात करते हैं, यह कहां डोलता है, इसको मैं आपको अभी रेकांकित करूँगा, राहूल गांधी ने क्या बोला, सबसे पहले मैं आपको बोलू, कि हमारा विश्वे ग्लोबल विलेज हो गया है, अब पुरा विश्वे गाउं हो ग आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, कई भुकम्प हो रहा है तो उसका लाइव कवरेज आपके टेलेवी जन्चादमाज पर देख सकते हैं, पाकिस्तान में आ राजकता हुई, तो वहां का आंदोलन हम सब लोग देख रहे थे, यूक्रेन और रश्या का युद्ध भी ह हम लोग देख रहे हैं, तो इस विश्व में कोई चीज किसी से छुपी नहीं है, तो ये कहना बेनामी होगा, कि विदेश में जाके किसी ने कुछ बोलने से ही सच्चा ही सामने आती है, बाकी जैसे मानों विश्व के लोग आख मुद करके, प्रधान मंत्री के हर दावे प जलाया जा सकता है गयास की सिगडी, यह उन्हें कोन बताएगा कि जब तक गयास कंप्रेश नहीं होता, तब तक सिगडी नहीं जलती, तो महां पर मठके ऊपर रखने से गयास नहीं जलेगा, लेकिन यह वक्तावे वो करते हैं, प्रधान मंत्री के होते हुँए करते हैं, वो हवा में से पानी टर्बाइन से निकालने की बात करते हैं वो बताते हैं कि मैंने सर्जिकल स्ट्राइक करने वाले पाइलट्स को ग्यान दिया यह दि बरसात का माहूल है बादल चाहे हुए तो बादल के पीछे छुपके जाईए तो रेडार पे नहीं आओगे यह उस बात को भूल जाता है कि रेडार पे कैमेरे नहीं होते रेडार साउंड सिस्टम के साउंड वेव पे चलता है वہां से वो पकड़ता है सुयम प्रदान मंत्री प्रदान मंत्री पद की गरीमा रखने को तयाद नहीं है उनकी जॉग्रफी उनकी इतिहास चार सदियों के अलग-अलग संत एक जगा चर्चा कर रहे थे ये बताते हैं महरास्टर के सोलापूर का जाकेट मुझे आज भी पसंदे बताते हैं जबकि सोलापूर में चद्रे बनती है जाकेट बनती हैं नहीं उनकी अज्ञानता का प्रदर्शन वो बार-बार हर बार करते आये हैं और पुरा विश्व इसको देख के हस्ता भी है तो हम क्या कहें जाके कि हमारे प्रदान मंत्री बहुत कौलिफाइड है इंटार पॉलिटिकल साइन्स की डिगरी है उनके पास जो दिखा नहीं रहे है सबसे पहले हर इंसान को उस पद की गरीमा लायक विवावार करना होता है फिर हम दुसरे को कहें कि आपने हमरे तरफ उंगले क्यों उठाई ये एक पार्ट हो गया उनके सत्या सत्य का मतलब राव गांधी ने जो बोला उसत्य उनने का ये डिफेंस एक्सपर्ड भी है तो मैंने बता दिया उनने का इतिहास का रहे है भी बता दिया क्या उन्होंने स्टेट्मेंट दिये और वो कहते हैं कि देश की बाहर बुराई करते हैं तो यही नरेंद्र मोदी जी ही ऐसे प्रदान मंत्री है देश के जो देश के बाहर जाके पहली बाहर मेरे सत्ता में आने के बाद अच्छा हुआ और इसके पहले 1947 से लेके आज तक देश में कुछ नहीं हुआ ब्रश्टाचार ही ब्रश्टाचार हुआ लोग एस सोचते थे पहले कि पुनर जन्म हो तो भारत में नहीं हूँ इस भारत की छवी को भी इनी नरेंद्र मोदी ने परुसा है बाहर तब लोग हस रहे थे उन्होंने आटल वियारिवाच्पई को भी देखा उन्होंने इंद्रा गांधी को भी देखा उन्होंने मनमोह लाण सिंग को विश्व के बड़े-बड़े राष्टण नेता, बड़े एकॉन्मिस्ट होने के नाते उनसे सलाह लेते थे, उनके कारेकाल को भी आपने नकारा, जवार्ला लेहरो और शास्त्री को तो आप कुछ समझते हैं नहीं, कम से कम अठल जी के तो पिरण को आप करने वाली महिला को जब पदमस्री दी जाती है और वाय केटेगरी की सेक्रिटी दी जाती है तो विश्व क्या वाकि महिमामंडित होता होगा क्या आज तमाम उन लोगों को मैं पूछता हूं जो कहते हैं कि विश्व में देश की छवी राहूल गांधी खराब कर रहे हैं तो पे लेके चलेंगे, क्योंकि ओलम्पिक के मिडर्स पाएं हैं उन्होंने, उन्होंने उस खेल में स्रेश्चता दर्शाई है, आज वो महिलाएं, उन लड़कियां, उनका शारीरिक सोशन हुआ, इसलिए नयाय मांग रही है, उनकी उपर केसे लगाए जाते हैं, उनकी उपर लाठियां बरसाई जाती हैं, वो मजबूर होती है, आमरन अंशंग की घोशना करने के लिए, पुरा देश उनके साथ खड़ा होने की बात करता है, किसान खड़ा होने की बात करता है, खाप पंचायत करता है, विपक्ष करता है, उनके पार्टी की महिला निता भी, पृतर प्रकार की गुहें हैं क्योंकि वह आपके पॉलिटिकल पार्टी का है बीजेपी का सदस्य है सांसद है तो उस पर एक्शन लेने के लिए सरकार कत्रा रही है तो क्या इस से देश का बहुत अच्छे छवी होती होगी क्या विश्व के खिलाडी सारे विश्व के ओलंपियन देख नहीं रहूंगे भारत के उपर क्या हो रहा है भारत में खिलाडियों का महिला खिलाडियों का शारीर की सोचन भी आनिवार रहे है एक क्लॉस दाल लिया है क्या आपने उसके बारे में जब विश्व में छवी खराब होती तो शरम नहीं आती एक ऐसा देश जो अपनी पाँचवी एकोनामी बड़ी होने की बात करता है वहां का व्यापर का घाटा दो सो अरब डॉलर से ज़्यादा हो गया है क्या इससे देश की छवी खराब नहीं होती तो क्या वर्तमान में जो नीचे स्तेवर पर रुपाय गिरा है तो क्या भारत की छवी उठी है उपर रोज भारत की छवी मलीन हो रही है और सरकार के करतुतों से हो रही है ऐसे में राहूल गांधी के नाम से विलाप करना ये एक और हास्यास्पद बात है ऐसा दिखाई देता है सत्य यहां डोलता है इसलिए अशुक मानकडे बोलता है राहूल गांधी तो और अब कुछ बोलेंगे बहुत बोलेंगे उनके जवाब आपके पास नहीं है इसलिए राष्ट द्रोहत देश द्रोहत देश की छवी की बात ये लोग करते हैं देश की छवी तब कहा जाती है जब प्रदान मंतरी मन की बात में सपिद जूट बोलते है जो तताकतीत राजदंड है उसे नेहुरू की वोकिंग श्टिक बताई गई है जबकि वोकिंग श्टिक और श्टिक में यह फरक है शायद वोकिंग इस शब्द का अर्थ हुने पता नहीं कि अंग्री जी पढ़ नहीं पाते इसलिए उन्होंने वॉकिंग स्टिक कहा जब कि वहां स्टिक लिखा हुआ था गोल्डन स्टिक जिजे संगोल कहते थे तब भारत की छवी खराब नहीं होती है जी देश में 700 किसान मरते हो और प्रदान मंति कहते मेरे लिए मरे क्या तब विश्व के किसान देखते नहीं होंगे कि भारत के प्रदान मंति किसानों के प्रती क्या सन्मान रखते हो तब भारत की छवी खराब नहीं होती है भारत की छवी रोज मलिन हो रहे हैं क्योंकि भारत में जो कुछ भी घटता है पुरा विश्व उसको देख रहा है जैसे पुरे विश्व की चीज़े आज हम देख रहे हैं आज इतना ही फिर आउंगा कल किसी विशे के साथ तक के लिए नमस्कार देखते रहिएगा न्यूस नशा और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेस्बुक पर और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ न्यूस नशा